DDS Academy, the most trusted institute in Nagpur for JEE NEET.
Nagpur पुलिस दल में कार्यरत एक पुलिस कांस्टेबल की गुरुवार सुबह घर पर ही अचानक दिल का दौरा पड़ने से मौत हो गई। मृतक 31 वर्षीय विक्रम सिंह बनाफर बताया जा रहा है। मॉर्निंग वॉक से घर पहुंचने के बाद अचानक सीने में दर्द उठने के बाद परिजन उसे अस्पताल लेकर गए, जहां डॉक्टरों ने उसे जांच के बाद मृत घोषित कर दिया।
पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार मृतक फ्रेंड्स कॉलोनी के नर्मदा कॉलोनी में परिवार के साथ रहते हैं और 2016 में अनुक्रम के आधार पर पुलिस दल में भर्ती हुए थे। परिवार में उनकी मां, पत्नी और एक भाई है और उनका दो साल का एक बच्चा भी है। अभी विक्रम सिंह बनाफर पुलिस मुख्यालय में ड्यूटी कर रहे थे। गुरुवार सुबह विक्रम मॉर्निंग वॉक के लिए बाहर गए हुए थे और जैसे ही वो मॉर्निंग वॉक के बाद घर वापस पहुंचे तब उन्हें सीने में अचानक दर्द उठा। हालांकि तब परिजनों ने उसे नींबू पानी बनाकर दिया। बावजूद इसके दर्द ज्यादा बढ़ने के चलते उसे निजी अस्पताल में ले जाया गया, जहां डॉक्टरों ने उसे जांच के बाद ही मृत घोषित कर दिया। इस घटना की जानकारी पुलिस को दी गई। पुलिस ने घटनास्थल पर पहुंचकर आकस्मिक मौत का मामला दर्ज किया। विक्रम सिंह की अचानक हुई इस मौत के बाद उसका पूरा परिवार सदमे में है। दिल का दौरा पड़ने के चलते विक्रम की मौत होने का कयास लगाया जा रहा है। INBCN news के लिए अखिलेश भारद्वाज के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट।
Enroll now. For more details, call.